सो हे नमस्कार दोस्तों, इस कुल्दीब है और आज मैं आप सभी से बात करने वाला हूँ सामसंग गेलक्सी S10 Lite को लेकर के जो कि यहाँ पर हमारे बिच रूमर हुआ है और यह फोन हमें December 2019 में देखने को मिल सकता है दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाईए ऐसी informative वीडियोस देखने के लिए दोस्तों यहाँ पर जबब से एपल ने अपना आईफोन 11 और आईफोन 11 परो सीरीज लाँच की है तब से यहाँ पर जो है उन्होंने मार्केट को पूरी तरह से कैप्चर करने की कोसिज किये एपल 11 की प्राइसिंग के साथ दोस्तों यहाँ पर iPhone 11 को काफी चीप प्राइस पर Apple ने लाँच किया है हलाकि इस फोन में आपको जो एक कमाल की स्पेसिपिकेशन देखने को मिल जाती है कमाल का कैमरा सिस्टम देखने को मिल जाता है एक डिस्प्ले को अगर आप छोड़ दे तो बाकि सारी स्पेसिपिकेशन एक फ्लेक्सिप फोन की है उसी तरह यहाँ पर सामसंग ने भी एक कॉपी करने की कोशिस की थी Apple को अपने S10e मॉडल के साथ लेकिन जो Apple का iPhone XR था या फिर 11 सीरीज का 11 फोन था वो काफी ज़्यादा सेल्स हो रहा है लेकिन जो सामसंग का S10e है वो उतना सेल्स नहीं हो पाया इसके पीछे मुखी रीजन यह है कि दोस्तों जो S10e का साइज है स्क्रीन साइज वो काफी छोटा हो जाता है और जो 2019 है उसमें स्टेंडर्ड है एटलिस्ट 6 इंचेस के ऊपर कोई भी फोन का डिस्प्ले होना चीए लेकिन जो सामसंग गलेक्सी S10e है उसमें आपको 5.8 इंचेस का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और यह थोड़ा सा स्मॉल फोन लगता है जिस कारण से यहाँ पर लोग उतना पॉपुलरिटी के साथ खरीत नहीं रहे अब यहाँ पर सामसंग उसी चीज को कैश आउट करना चाता है और एपल के 11 सीरीज और 10R को काफी टकर देना चाता है जिसके लिए वो अपना एक S10 Lite मॉडल लेकर के आ रहे है अब यहाँ पर आपको 6.7 इंचेज की Full HD Plus डिस्पले देखने को मिल जाएगी जो कि एक Super AMOLED डिस्पले है इससे पहले हमें यहाँ पर सामसंग के फोन्स में Dynamic AMOLED डिस्पले देखने को मिली है Note 10 और S10 सीरीज में जो काफी कमाल की थी लेकिन जो कॉस्ट है उसको Reduce करने के लिए सामसंग यहाँ पर Super AMOLED डिस्पले दे रहा है जो कि 60 Hz पर होगा और यहाँ पर HDR Plus का भी सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा साथी साथ यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 855 प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा अगर यह पूरे World Wide Reason में लाँच होता है तो World Wide में भी आपको इसी प्रोसेसर के साथ यह फोन देखने को मिलेगा वही अगर बात करें यहाँ पर RAM की तो आपको जो है इस फोन में 8GB की RAM देखने को मिल जाएगी जूकि 2GB ज़्यादा RAM होगी as compared to Samsung Galaxy S10e साथ ही साथ अगर कैमरा की बात करें तो यहाँ पर यह फोन जो है ड्यूल कैमरा के साथ आने वाला है जिसमें कि आपको 12MP का में कैमरा और 16MP का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आपको जो है OLED डिस्पले Infinity O Cutout के साथ दिया जाता है जिसमें कि आपको Middle में Infinity O Display लेखने को मिलेगा जो कि एक बार फिर से यहाँ पर शांदार फिलिंग देगा आपको जो है Back में Glass Bag देखने को मिल जाएगा यहाँ पर Front में भी आपको Gorilla Glass 6 और Back में भी आपको Gorilla Glass 6 की प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी साथ ही साथ जो है यहाँ पर यह 4500 इमेज की बैटरी के साथ आने वाला फोन है तो यहाँ पर जो है आपको बैटरी काफी कमाल की देखने को मिलेगी वह अगर बात करें यहाँ पर Super Fast Charging की तो दोस्तो आपको इस फोन में जो है 45W तक की Fast Charging देखने को मिलेगी जो कि यहाँ पर सामसंग की अब तक की सबसे Fast Charging है और सामसंग यहाँ पर अगर 45W का Charger भी आपको Box में Provide कराता है तो काफी कमाल की बात हो जाएगी तो यह सिगनिफिकेट अपग्रेड होगा एस कंपेड तो यहाँ पर S10E और इस फोन के अगर प्राइसिंग की बात करें तो यहाँ पर जो है 699 डॉलर या भी उससे कम अगर सामसंग रखता है तो ही यह फोन एक सामसंग के लिए सकसेसर साबित होगा और यह Apple iPhone 11 को टकर दे पाएगा तो उमीद करता हो दोस्तों यह वीडियो जरूर पसंदा होगा अगर वीडियो पसंदा होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए, सेर कीजिए और दोस्तों के साथ वीडियो को देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगली वीडियो तक के आने के लिए बाए बाए जय ही